आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दिलीप कुमार एक एरा एंड हो गया है दोस्तों, नहीं रहे दिलीप कुमार। 98 साल की उम्र में इनका निधन हो गया। दिलीप कुमार, ये बड़ी दुखद खबर है क्योंकि दिलीप कुमार एक लेजेंड एक्टर हैं। इनसे बॉलीवुड शुरू हुआ, सुपरस्टार रहे हैं, ट्रेजेडी किंग। ट्रेजेडी किंग मुझे लगता है कि देखिए दिलीप कुमार एक बहुत ही वर्सेटाइल एक्टर थे। बहुत लोगों को लगता है कि खाली ट्रेजेडी, ऐसा नहीं है। चाहे वो कॉमेडी हो, चाहे वो ट्रेजेडी हो, चाहे वो एक्शन हो, सब कर लेते थे। दिलीप कुमार की बायोग्राफी देखेंगे हमारी तरफ से इनको एक ट्रिब्यूट। इनकी वाइफ है सायरा बानू, मोदी जी ने भी उनसे बात की, सहानुभूति प्रकट की। भगवान इनकी आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। हमारा एक ट्रिब्यूट दिलीप कुमार को। बता दूं कि हमारा नया ऐप है StudyGlows लर्निंग, प्लीज आप उसी को ही डाउनलोड करिएगा। ओल्ड ऐप को हम बहुत जल्द अनपब्लिश कर देंगे, इसीलिए आप प्लीज नए ऐप को ही डाउनलोड करें। दिलीप कुमार मोहम्मद यूसुफ़ ख़ान 11 दिसंबर 1922 में जन्मे। ये मोहम्मद यूसुफ़ ख़ान है, लेकिन इनको हम दिलीप कुमार के नाम से जानते हैं। इंडियन एक्टर हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट। बहुत कम लोगों को पता होगा कि बहुत लोगों के लिए काम करते हैं, समाज के लिए काम करते हैं। ये द फर्स्ट खान के नाम से इनको जाना जाता है। पहले थे जिन्होंने, देखिए दिलीप कुमार बहुत सारे एक्टर्स के रोल मॉडल रहे हैं, चाहे वो अमिताभ बच्चन हो, शाहरुख खान तो दिलीप कुमार को अपना पिताजी मानते हैं। शाहरुख खान से दिलीप कुमार के बहुत अच्छे रिश्ते हैं। इनफैक्ट दिलीप कुमार शाहरुख खान को फेवरेट मानते हैं। मेथड एक्टिंग टेक्निक सिनेमा ले, सिनेमा में लेके आए दिलीप कुमार कि रिहर्सल करो, लगातार रिहर्सल करो। मेथड एक्टर जिसको बोलते हैं, ये थिएटर प्रैक्टिशनर्स लगातार करते हैं ताकि परफॉर्मेंस शानदार हो सके। तो ये लेके आए दिलीप कुमार बॉलीवुड में। इनकी जो वाइफ है उनका नाम है सायरा बानू, बहुत शानदार एक्ट्रेस रही है वो। साथ ही साथ मधुबाला से इनके प्रेम के चर्चे थे। मधुबाला और दिलीप कुमार बहुत ज्यादा प्यार करते थे, शादी नहीं हो पाई। पेशावर में इनका जन्म हुआ था। आज का जो पाकिस्तान है, पेशावर में, उस समय तो ये ब्रिटिश, ब्रिटिश इंडिया के पास था, लेकिन पेशावर में ही जन्मे थे। बाद में मुंबई आ गए और एक्टिंग में अपना लक आजमाया। इन्होंने बहुत सारी मूवीज की, फिल्म फेयर अवार्ड, बहुत सारे इनको अवार्ड मिले, Filmfare award for best actor. Jwar Bhata 1944 से इन्होंने शुरुआत की और उसके बाद धीमे धीमे, ये आप देख सकते हैं तीन लेजेंड एक साथ, धीमे धीमे इनके चर्चे दूर दूर तक होने लगे। इनके, इन्होंने हॉलीवुड तक का ऑफर ठुकरा दिया, इनको हॉलीवुड का ऑफर आया था, इन्होंने काम करने से मना कर दिया। दिलीप कुमार की जो पहली मूवी थी ज्वार भाटा, फ्लॉप, लेकिन इनके काम की तारीफ बहुत ज्यादा हुई। इसको बॉम्बे टॉकीज ने प्रोड्यूस किया था। पैंसठ मूवीज में इन्होंने काम किया है, जिसमें सबसे अंदाज कमाल की मूवी 1949 आन हो गई, देवदास हो गई, दाग हो गई, Mughal e Azam epic movie, epic historical movie Mughal e Azam, Ganga Jamuna हो गई, राम और श्याम हो गई, शानदार गजब की मूवी राम और श्याम, मशाल हो गई, शक्ति हो गई, सौदागर हो गई, ये सारी मूवीज में इन्होंने काम किया। और आज दिलीप कुमार का 7 जुलाई डॉक्टर जलील पारकर ने बोला कि दिलीप कुमार का आज निधन हो गया। आईसीयू में हिंदुजा अस्पताल में ये एडमिट थे और काफी समय से बीमार चल रहे थे। 98 साल की उम्र में पास्ट अवे। तो रियल नाम इनका है मोहम्मद यूसुफ़ ख़ान, वैसे इनको ट्रेजेडी किंग के नाम से जाना जाता है। अब हम इनकी अर्ली लाइफ देखते हैं। इनके पिताजी लाला गुलाम सावर खान, माताजी आयशा बेगम, 12 बच्चे थे। और इनके जो पिताजी थे वो एक लैंडलॉर्ड थे, फ्रूट मर्चेंट थे, फलों का बिजनेस, बहुत बड़ा बिजनेस था भाई, काफी अच्छे परिवार से आते हैं, काफी समृद्ध परिवार था। पेशावर में इनका जन्म हुआ। स्कूलिंग इन्होंने शुरुआत में, क्योंकि अच्छा खासा परिवार था, किस्सा खवानी बाजार पेशावर, ब्रिटिश इंडिया उस समय जो था। फिर इनके पिताजी मतलब 1930 के दशक में, क्योंकि 1922 में जन्म हुआ, 1930s में महाराष्ट्र आ गए। वहां पे इन्होंने अपने, इनके पिताजी ने अपना बिजनेस बढ़ाया, फलों के बागान लगाए। तो इनकी शुरुआती पढ़ाई जो है वो बांस स्कूल में हुई, नासिक डिस्ट्रिक्ट, नासिक में बांस स्कूल में ये इन्होंने अपनी स्कूलिंग की। बगल में राज कपूर रहते थे, इनके बचपन के दोस्त और बाद में कुलीग भी बने। अब क्या हुआ कि पिताजी से इनके मतभेद हो गए 1940 में। थोड़े से आर्टिस्टिक किस्म के थे दिलीप कुमार, पिताजी से मतभेद हो गए, लड़ाई हुई। दिलीप कुमार ने मोहम्मद यूसुफ़ ख़ान से पहले, बाद में दिलीप कुमार आए, नामों की लिस्ट थी, जहांगीर चुनू क्या चुनू, तो इन्होंने दिलीप कुमार चुना। तो इन्होंने अपना घर छोड़ दिया और ये पुणे की तरफ निकल गए, पुणे महाराष्ट्र। अब उस समय पारसी कैफे ओनर थे एक, उन्होंने दिलीप कुमार को शरण दी। दिलीप कुमार की इंग्लिश बहुत अच्छी थी, क्योंकि अगर आपने घर छोड़ा है तो आप कमाएंगे खाएंगे क्या। अंग्रेजी अच्छी थी, नॉलेज ठीक थी, तो उन्होंने आर्मी क्लब में सैंडविच बेचना शुरू कर दिया। Cafe owner, Parsi cafe owner ने इनकी मदद की।
और उसके बाद वहां पे शुरुआत में कुछ वक्त के लिए उन्होंने काम किया। 1940s की बात है, दो तीन साल इन्होंने काम किया, फिर 5000 इन्होंने बचा लिए और वापस ये मुंबई आ गए। 1943 में पिताजी से सारे अनबन जो है खत्म हो गए। उन्नीस सौ तिरालीस में 1943 में ये अपने पिताजी के पास आए और उसके बाद वहां पे मुंबई में ही डॉक्टर मसानी से चर्च गेट स्टेशन पे इनकी मुलाकात हुई। अब यहां से इनका करियर चेंज हो गया। बॉम्बे टॉकीज चलो मेरे साथ, जो कि मलाड में है, दिलीप कुमार तैयार हो गए। बॉम्बे टॉकीज उस समय मूवी स्टूडियो था, 1934 में इसको फाउंड किया था। भाई मूवीज दादा साहब फाल्के ने 1920s में मूवीज बनाना शुरू की, आलम आरा पहली टॉकिंग मूवी। और उसके बाद मूवीज इस समय भारत जो बॉलीवुड था वो उभर रहा था, तो बॉम्बे टॉकीज ने बाद में 40 से ज्यादा मूवीज प्रोड्यूस की और एक एक मूवी हिट रही है बॉम्बे टॉकीज की। तो आ, हम ये देखते हैं कि दिलीप कुमार जो हैं वो बॉम्बे टॉकीज आए, फिल्म साइन की 1940s में। 22 साल की उम्र में इनकी पहली मूवी रिलीज हुई ज्वार भाटा। अब ज्वार भाटा इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया बॉम्बे टॉकीज, देविका रानी से वहां पे मिली जो ओनर थी बॉम्बे टॉकीज की, साढ़े बारह सौ रुपए उस समय मिलते थे साल के। तो जो इन्होंने मूवी साइन की ज्वार भाटा, उर्दू इनको बहुत अच्छी आती थी, इंग्लिश बहुत अच्छी आती थी, वो ज्यादा चली नहीं, डेब्यू मूवी थी लेकिन वो ज्यादा चली नहीं। लेकिन हां, यहां पे दिलीप कुमार को बहुत ख्याति मिली क्योंकि इनकी एक्टिंग को सराहा जाने लगा, क्या बात है। उसके बाद इन्होंने नूर जहां के साथ जुगनू की 1947 में, शहीद आई, मेला आई 1948 में। ठीक ठाक रिस्पॉन्स रहा, बहुत ज्यादा बहुत बढ़िया नहीं। लेकिन सबसे बड़ी मूवी आई इनकी महबूब खान की अंदाज 1949 में। राज कपूर और नरगिस थे, तीन लेजेंडरी एक्टर्स, राज कपूर, नरगिस और दिलीप कुमार एक ही मूवी में। महबूब खान एक बहुत बड़े प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे। मदर इंडिया जो है इन्होंने ही तो, जो मदर इंडिया है वो इन्होंने ही प्रोड्यूस की थी, डायरेक्ट की थी। फिल्म फेयर अवार्ड मिला था बेस्ट मूवी के लिए, बेस्ट डायरेक्टर के लिए। बहुत बड़े डायरेक्टर थे महबूब खान। तो आप समझिए कि ये मूवी तो हिट होनी थी, लेजेंड होना ही होना था, क्योंकि अंदाज में इतने बड़े बड़े नाम शामिल थे। ये चीज अंदाज बहुत बॉक्स ऑफिस हिट हुई। उसी वक्त शबनम रिलीज हुई और फिर हम देखते हैं लव ट्रायंगल स्टोरी थी अंदाज। एक के बाद एक दिलीप कुमार ने हिट फिल्में देना शुरू कर दिया, लेकिन एक ट्रेजेडी किंग की तरह, भाई अंदाज में भी ऐसे ही रोल, फिर देवदास में भी ऐसे ही रोल, आन में भी, तो उड़न खटोला, तो ये जितनी मूवीज थी, मधुमती, मधुमती मैंने बचपन में देखी थी, ये हॉरर स्टोरी है, दीदार, दाग, यहूदी, ये सारी मूवीज जो हैं एक के बाद एक आई।
और हम ये देखते हैं कि मूवी ठीक थी, लेकिन वही है कि एक जितनी भी मूवीज आई वो लेजेंडरी साबित हुई, वो बहुत बॉक्स ऑफिस हिट रही और दिलीप कुमार का नाम बहुत तेजी से आगे बढ़ा। लेकिन वो इनको ट्रेजेडी किंग, एक ही ऑनर के एक्टिंग के लिए इनको जाना जाने लगा कि अगर ट्रेजेडी, अब ये एक एक्टर के लिए बड़ा खतरनाक है कि अगर एक ही एक, एक ही तरीके की एक्टिंग वो करेगा तो उसी रोल के लिए उसको वर्सेटैलिटी खत्म हो जाती है। पहली anti hero role Mehboob Khan की अमर 1954 में। देवदास तो कितने लोग उसका रीमेक बना बना के कितनी ख्याति पाली है। इसी दौरान दिलीप कुमार को डिप्रेशन भी हुआ। इतने सारे ट्रेजिक रोल, भाई देखो एक्टर, आप ये मत समझिए कि एक्टर की जिंदगी बहुत खतरनाक होती है। रणवीर रणवीर सिंह ने जब अलाउद्दीन खिलजी का रोल किया था तो दो तीन महीने लग गए थे उनको उभरने में। ऐसे ही वरुण धवन के साथ जब बदलापुर उन्होंने मूवी की थी ना तो कितने रिश्ते टूट गए। भाई आप एक एक्टिंग, आप एक रोल को जी रहे हो, वो रोल ना, वो जो वो कैरेक्टर आप कर रहे हो एक साल तक आपको उसी कैरेक्टर में रहना। आप तो हर कोई इंसान है, यहाँ पे कोई रोबोट नहीं है एकदम से दिमाग के हटा दिया, मेमोरी डिलीट कर दी, तो वो रोल आपके ऊपर हावी हो जाता है। तो इसीलिए इतने सारे ट्रेजिक रोल, इतने सारे ट्रेजिक रोल कि बीमार पड़ गए, डिप्रेशन में आ गए, साइकेट्रिस्ट को दिखाना पड़ा, तब इन्होंने कुछ लाइट हार्टेड रोल्स किए। ठीक है, अब 1960s में कोहिनूर आई, आजाद आई, फिर फिल्म, इनको दाग के लिए best Filmfare actor award मिला। वैजयंती माला, मधुबाला, नरगिस, मीना कुमारी, कामिनी कौशल, इन सबके साथ इन्होंने काम किया। उन्नीस नाइनटीन फिफ्टीज में नौ इनकी जो मूवीज थी जो इन्होंने किया, शानदार इन्होंने काम किया, बहुत ही जबरदस्त। मतलब समझ लीजिए कि इनकी मूवीज ने रिकॉर्ड तोड़ दिए। उन्नीस नाइनटीन फिफ्टीज में पहले एक्टर बने जिनको एक लाख रुपए एक मूवी के लिए दिया जाता था। आज के समय में इसकी कीमत लगभग एक करोड़ रुपए होगी। नाइनटीन सिक्सटीज में, अब नाइनटीन सिक्सटीज आता है, मुगले आजम 1960 में आई, जिसने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। एपिक हिस्टोरिकल मूवी इसको बोला जाता है। अकबर और सलीम की कहानी, मधुबाला से प्रेम के चर्चे, मधुबाला और दिलीप कुमार में प्यार बहुत ज्यादा बढ़ने लगा। आप ये समझिए कि 11 साल तक, उन 1971 तक मुगले आजम लगातार हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी रही है, जब तक हाथी मेरे साथी नहीं आई। और बाद में 1975 में जब शोले आई, हाथी मेरे साथी बहुत जबरदस्त मूवी राजेश खन्ना की, मेरे ख्याल में हर बच्चे ने उसको देखी होगी। और शोले तो खैर क्या ही कहने, तो वो होता है कि शोले कितनी बार देखे, अच्छा 20 बार, 25 बार, अरे मैंने 30 बार, उस तरीके का हिसाब किताब।
अगर अभी बात करें तो मुगले आजम जब उस समय इतना पैसा कमाया था, अगर आज के आप समझिए उसको पैसे में तोले हजार दो हजार करोड़ उसने कमाए। 2011 की बात है और अभी तो और ज्यादा। तो मधुबाला थी और बाद में इसको 2004 में कलर वर्जन में भी रिलीज किया गया। पहले ब्लैक एंड व्हाइट में आई थी ना। Then 1961 Ganga Jamuna, Vyjayanthi माला के अगेंस्ट, मतलब वैजयंती माला हीरोइन थी ये, वो भी बहुत बड़ी हिट शामिल मतलब साबित हुई ये सब। उसके बाद दिलीप कुमार को हॉलीवुड का भी ऑफर आया, लेकिन इस प्रोजेक्ट को कैंसिल कर दिया गया। दिलीप कुमार ने इस प्रोजेक्ट को नहीं लिया। आगे बात करते हैं, ये दिलीप कुमार के शानदार रोल्स हैं, ठीक है। ये राम और श्याम, ये देवदास, बहुत जबरदस्त गोपी मूवी, और ये तो मुगले आजम में। 1961 में गंगा जमुना आई, उसके बाद फिर लीडर आई, फिर दिल दिया दर्द लिया, ये सारी मूवीज आती रही। 1970s में दास्ता मूवी आई। अब देखिए एक एक एरा होता है, मतलब एक टाइम क्या होता है ना कि ग्राफ ऐसे ऊपर जाता है फिर नीचे आता है। एक एक समय पे एक्टर बहुत सारे हिट, फिर एक समय पे वो ग्राफ नीचे आएगा ही आएगा। 1970 में जो इनकी मूवी गोपी आई वो भी शानदार साबित हुई। सायरा बानू से मुलाकात हुई इनकी, हालांकि पहले से ही मिल रहे थे। आपको बता दूं कि आ, क्या था कि आप बोलेंगे सर मधुबाला से शादी क्यों नहीं हो पाई। मधुबाला ईगो का कॉन्फ्लिक्ट आ गया था। मधुबाला के जो पिताजी थे, कई बार मधुबाला ने इसको इस पे बोला है कि भाई दिलीप कुमार का तो ऐसी चार्मिंग पर्सनालिटी थी कि क्या बताएं। तो मधुबाला के जो पिताजी थे और दिलीप कुमार के ईगो के बीच का कॉन्फ्लिक्ट था, मतलब एक तरीके से फैमिली प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से दोनों की शादी नहीं हो पाई। मधुबाला की शादी किशोर कुमार से हुई बाद में। गोपी मूवी आई, सायरा बानू, सायरा बानू से बाद में शादी हो गई। तो फिर मधुबाला ने बोला था कि दिलीप को अपनी शहजादी मिल गई। 1980s में क्रांति मूवी की। अब देखिए अब नए एक्टर्स का जमाना आ गया था, लेकिन दिलीप कुमार अभी भी शानदार रोल, एक रोल पे रोल किए जा रहे थे। शांत क्रांति मूवी तो मनोज मनोज कुमार की थी, इसमें हेमा मालिनी, शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा, ये सब। फिर सुधार सुभाष घई के साथ इन्होंने काफी रोल किए। विधाता मूवी में इसमें संजय दत्त भी थे, संजीव कुमार, शम्मी कपूर। फिर उसके बाद अमिताभ बच्चन, रमेश सिप्पी की मूवी शक्ति में थे ये, बहुत ही शानदार मूवी, लेजेंडरी मूवी, जरूर देखिएगा। 1984 में यश चोपड़ा की मशाल, अनिल कपूर थे इसमें। अब नए नए एक्टर्स आ रहे थे। Then Rishi Kapoor की दुनिया, then धर्म अधिकारी, ये सब मूवीज में आई है। फिर कानून अपना अपना 1989 में। 1991 में राजकुमार की सौदागर, सौदागर में आई है। सौदागर बहुत शानदार मूवी रही। 1993 में इनको Filmfare life time achievement award मिला।
ये सब। अब 2000 से लेकर अभी तक, अब उसके बाद फिर रिटायर हो गए दिलीप कुमार। अब वही है ना कि एक एज होती है, 70 साल के हो गए थे, कब तक काम करेंगे। और मुगले आजम, नया दौर, कलर में, ये जो इनकी क्लासिक मूवीज थी कलर में रिलीज हुई। आग का दरिया 2013 में, सुभाष घई की, हालांकि ऐसा बोला जा रहा था कि सुभाष घई की मूवी मदरलैंड में ही अपीयर होने वाले थे, लेकिन इस प्रोजेक्ट को शेल्व कर दिया गया क्योंकि दिलीप कुमार जो हैं वो ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं थे। ये चीज पर्सनल लाइफ, वही मैंने बताया कि इनकी शादी सायरा बानू से हुई है, मधुबाला से इनकी लव स्टोरी बहुत ज्यादा थी। आपको बताता हूं इनकी लव स्टोरी के बारे में कि ये मधुबाला से 7 साल का रिलेशनशिप था, नया दौर के समय ही ये शुरू हुआ। लेकिन वही है ना कि मधुबाला के पिताजी और दिलीप कुमार में ईगो कॉन्फ्लिक्ट आ गया। मुगले आजम के बाद मधुबाला और दिलीप कुमार ने दोबारा कभी काम नहीं किया। फिर वैजयंती माला से भी रिश्ते वो आए कि इनसे भी इनका रिलेशनशिप है, बट अल्टीमेटली हम ये देखते हैं कि कामिनी कौशल से भी कामिनी कौशल से के साथ भी उन्होंने काम किया, लेकिन कामिनी कौशल आ, से भी रिश्ते की खबरें आई, लेकिन इनकी शादी उन्नीस सौ छाछठ में सायरा बानू से हो गई। सायरा बानू 22 साल छोटी हैं दिलीप कुमार से, 22 साल। और यही चीज है, अभी तक दिलीप कुमार सायरा बानू का कोई भी बच्चा नहीं है, no sons and daughters. Dilip Kumar की biography the substance and shadow 1972 में रिलीज की गई। दिलीप कुमार को हिंदी आती है, उर्दू आती है, पंजाबी, मराठी, इंग्लिश, बंगाली सब कुछ आता। क्रिकेट से बहुत ज्यादा प्यार है दिलीप कुमार को। इनके जो यंगर ब्रदर है नासिर खान, वो भी एक एक्टर हैं। दिलीप कुमार बहुत सारे ह्यूमैनिटेरियन वर्क करते रहते हैं, चैरिटीज में काफी ज्यादा एक्टिव है दिलीप कुमार। और एम पलाट फंड हो गया या जॉगर्स पार्क जो बांद्रा में है, ये सब दिलीप कुमार के ही दिमाग से निकले हैं। अब दोस्तों दिलीप कुमार का आज निधन हो गया, बहुत समय से बीमार चल रहे थे। सरकार ने इनको पद्म भूषण, दादा साहेब फाल्के पद्म विभूषण, आप समझिए कि सबसे बड़ा भारत रत्न होता है, फिर आता है पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री। तो इनको पद्म विभूषण और पद्म भूषण दो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिले, इसके ऊपर भारत रत्न ही है। 1991, 1994, 2015, 1991 को इनको पद्म भूषण मिला, 1994 दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला और 2015 में पद्म विभूषण मिला। आप देख सकते हैं सायरा बानू, लेकिन लव स्टोरी होना तो ऐसी होनी चाहिए। ये एक प्राइम एग्जाम्पल है। सायरा बानू ने दिलीप कुमार का आखिरी तक साथ दिया, दोनों इतने आखिरी वक्त तक प्यार करते थे। ये होता है असली प्यार। आजकल का प्यार एक साल डेढ़ साल खत्म, लेकिन ये देखिए दिल से दिल का मिलन।
तो बहुत ज्यादा दुखद घटना है ये। और ये आप देख सकते हैं पाकिस्तान, अच्छा पाकिस्तान में पैदा हुए थे तो 1997 में पाकिस्तान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला इनको, निशान इम्तियाज। पाकिस्तान ने भी इनको ऑनर किया है, पाकिस्तान में भी इनकी एक्टिंग के जलवे हैं भाई। बॉलीवुड पाकिस्तान में तो चलता ही है और इस समय पाकिस्तान भी शोक में है। लास्ट अपीयरेंस इनकी आखिरी मूवी थी 1980, 1998 की मूवी किला, आखिरी बार ही आए थे। 2000 से 2006 तक इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इनको नॉमिनेट किया था as a member of Rajya Sabha और 2011 में इन्होंने अपना ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट लॉन्च किया। इनके पास गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है for maximum number of awards. Indian actor सबसे ज्यादा भी कोई अगर इंडियन एक्टर है जिसको सबसे ज्यादा अवार्ड मिले, दिलीप कुमार। भगवान इनकी आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। एक शानदार एक्टर, एक गजब के ह्यूमन बीइंग जिन्होंने बॉलीवुड को पहचान दिलाई, बॉलीवुड को बनाया पूरी दुनिया में। आज बॉलीवुड का नाम दिलीप कुमार की वजह से है। ये उन चुनिंदा एक्टर्स में से एक है। भगवान इनकी आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। This is Siddhant Agnihotri signing off.